Hello what's up guys, today in this video we will see how to access your RTK data in our React application. जी हाँ गाइस, तो आ, देखो ऑब्वियसली कल के वीडियो में तो मैंने ये बताया कि आप कैसे अपने RTK Redux Toolkit को React एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट कर सकते हो एंड हमने हमारा ये यूजर इंटरफेस बना लिया। लेकिन यहाँ पे जब भी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ बाय डिफॉल्ट मुझे मेरा जो Redux का स्टोर का जो डेटा वो मुझे दिखाई देता है यहाँ पे। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ इन our Redux Toolkit, तो वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले। एंड ये स्पेशल इसलिए भी है, फाइनली React एप्लीकेशन में आप RTK का जो स्टेट का डेटा है उसको कैसे access कर सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इंपॉर्टेंट तो ये है, बट साथ ही साथ ये बताना चाहूँगा कि उतना ही एकदम आ, आसान एंड then simple भी है। जो हम Redux में यूज़ करते थे वन हुक, सेम वही RTK भी आपको प्रोवाइड करता है and that is nothing but your useSelector hook. This is it. With the help of useSelector hook, now in Redux Toolkit you can access the data. Basically in our React application we can access the data of RTK state या store basically, है ना। तो आ, कुछ है यहाँ पे और एक्स्ट्रा इसके लिए यहाँ से तो आप देख सकते हो कि लिखने का तरीका कुछ इस तरीके से है कि ये जो पार्ट है ये हमें हमारे React एप्लीकेशन के अंदर लिखना है, useSelector hook, एंड उसके अंदर we get the entire store का स्टेट, ठीक है। बट यहाँ पे एक कैच होगा एंड that is कि आपको कौन से स्लाइस, कौन से रिड्यूसर स्लाइस का डेटा चाहिए वो यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा। फिलहाल मैंने लिखा नहीं है क्योंकि ये तो Redux का है, बट मैं आपको बता रहा हूँ, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बट इस तरीके से आप इतना समझ जाओ, ये ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये लाइन ऑल राइट, देखो, so we define a selector function that takes the entire Redux store. फिलहाल यहाँ पे लिखा है Redux स्टोर, आप इसको समझ लीजिए Redux Toolkit Store, ठीक है, as an argument and returns the specific piece of data we need. समझ गए ना, जस्ट आपको useSelector hook का यूज करना है एंड इसके अंदर गाइस आपको एक प्रॉपर्टी मिलती है जिसके अंदर आपका पूरा एंटायर स्टोर का डेटा आपको मिल रहा होता है, जो कि बहुत ऑसम है, ठीक है। अब हम इसको करके देखते हैं। ऑल राइट, तो चलते हैं गाइस हम हमारे VS Code editor पे। So this is our app dot J S X file. अब यहाँ पे मुझे ये जो मेरा स्टोर का डेटा है वो मुझे गेट करना है, ठीक है, ये मुझे गेट करना है। ऑल राइट, कैसे मैं कर सकता हूँ, देखो बेसिकली मुझे ये टास्क रिड्यूसर का डेटा मुझे चाहिए। सो, मैं चलता हूँ मेरे, चलो इसको मैं हटा रहा हूँ app dot J S X file पे। तो सबसे पहले let's do console dot log. Actual में हमें क्या मिल रहा होगा वहाँ पे, है ना, वो देख लेते हैं। So we have this useSelector and the moment आप ये हुक को access करते हो, आप देख सकते हो बाय डिफॉल्ट ये हमने कर लिया है इंपोर्ट। बट एक चीज़ ध्यान में आप ये दे, बट एक चीज़ <laughs> you know आप ध्यान में ये देख सकते हो एंड that is कि React हाइफन Redux, ठीक है। यहाँ पे कोई टूल किट लिखने की नीड नहीं है क्योंकि Redux Toolkit क्या एक पार्ट है Redux का ही, ठीक है।
तो ये आपको इस तरीके से करना है एंड ऑब्वियसली ये एक हुक है तो इस तरीके से रखो। एंड let's see क्या मिल क्या रहा है हमें यहाँ पे, ठीक है। Task reducer okay you must pass a selector to useSelector, okay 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 ठीक है। एक काम करते हैं यहाँ पे, लेट्स गो विथ स्टेट, ठीक है, स्टेट डॉट, ठीक है, स्टेट ही कर देते, कोई नहीं। ऑलराइट, एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा। सो टास्क रिड्यूसर, नो ये भी नहीं है, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। सो बेसिकली मुझे मिल तो ये रहा है यहाँ पे ये पर्टिकुलर डेटा, ये देखो टास्क रिड्यूसर मुझे आ गया क्योंकि ऐप डॉट जेएसएक्स के अंदर है ना ये। आप देख सकते हो यहाँ पे कि यही तो हमारा छठवा बेसिकली सिक्स्थ लाइन का ये पार्ट है जहाँ पे मुझे कुछ ये मिल रहा है। तो मुझे एंटायर पता चल रहा है कि स्टेट में मुझे अब ये जो टास्क रिड्यूसर है उसको access करना पड़ेगा, फिर उसके अंदर ये जो टास्क है उसको मुझे access करना पड़ेगा। तो आप देख रहे हो किस तरीके से ये काम कर रहा है, टास्क रिड्यूसर डॉट टास्क, समझे ये कैसे काम कर रहा है। देखो यहाँ पे, alright, so state dot task reducer मुझे लिखना है, इस, आ, जो भी हो मुझे ये मिल चुका है, ठीक है, टास्क रिड्यूसर, उसके अंदर फिर आपका ये नाम है टास्क, स्लाइस का नाम तो टास्क है ना, so it's a task reducer, state dot task reducer, ठीक है। अभी फिलहाल मैं अब ये रखता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे अब इसको एक बार फिर से दिख, दिखाना चाहूँगा। सो, यहाँ पे ये देखिए, सी थोड़ी देर पहले मुझे कुछ अलग दिख रहा था वो, you know, पहले टास्क रिड्यूसर दिख रहा था, फिर उसके अंदर टास्क दिख रहा था, अब मुझे सिर्फ और सिर्फ टास्क दिख रहा है, ठीक है। अब एक काम करता हूँ, इसको मैं डॉट टास्क भी कर देता हूँ, तब क्या होगा, मैं रिफ्रेश करता हूँ, इससे दिस इज इट. अब डायरेक्टली मुझे मेरा एरे आ गया। तो गाइस अब मुझे आप एक बात बताओ, जब भी आपको एक एरे मिलता है एंड उसको अगर आपको लिस्ट के फॉर्म में दिखाना हो एक के नीचे एक, तो ये तो सबसे ज़्यादा बच्चों वाला काम है जो हम हर बार करते आ रहे हैं। जब भी हम first time map method, filter या चाहे फॉर ईच हो, फॉर ऑफ हो, जो भी हो, हम ये बहुत ईजिली हम कर रहे थे, राइट। तो मुझे तो मेरा डेटा मिल गया, बस इसको मुझे अब यहाँ पे जैसे दिख रहा है अब मुझे यहाँ पे दिखाना है। सो, ये जो पर्टिकुलर पार्ट था अब मैं इसको हटा रहा हूँ, कंसोल डॉट लॉग को मैं हटा रहा हूँ एंड मुझे तो पता चल गया कि मुझे क्या डेटा मिल रहा है यहाँ पे। सो कॉन्स्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टास्क एरे, या कुछ भी आप लिख दो, मैंने क्या लिखा वैसे यहाँ पे, इट्स अ टास्क लिखा है मैंने, तो ठीक है मैं भी टास्क ही कर देता हूँ फिर, ठीक है, इस तरीके से। अब इसको मैं कॉपी करूँगा, ओ भाई हाँ, इसके नीचे मैं आऊँगा, तो अब तो बच्चों वाला काम है, dot we need to have this map method, राइट। मेरे पास कोड है, मैं चिपका रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब इसके अंदर obviously we have this current task and हमें इंडेक्स मिलता है, कोई बड़ी बात नहीं है, तो सिंपल है, मैंने एक एल आई लिया। हमेशा जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो we need to pass a key, not a big deal, तो मैंने की पास कर दी। Then paragraph होगा एक हमारा, जिसमें मैं, मैंने क्या कहा था आपको याद है, स्टार्टिंग में भी मैंने कल के वीडियो में भी कहा था जब हम डिलीट कर रहे थे कि एक जीरो आपको दिखता है, फिर आपको उसका टेक्स्ट दिखता है, फिर आपको वन दिखता है, फिर आपको टेक्स्ट दिखता है। तो ये जो zero one two, this is nothing but your index number जो जीरो से स्टार्ट होता है। Then ये तो आपका कोड है जो हम लिख रहे हैं, तो सेम वही है ना, index number colon and then code, simple. फिर एक मैंने डिव ली है ना, फिलहाल अभी ये जो आपको दिख रहा है इसको मैंने एज it is रख दिया, कोई बात नहीं, आप इसको भूल जाओ <laughs> अब इसको भूल जाओ, अभी भूल जाओ, ठीक है। सो ये आपका क्या है guys, this is your React icons का पैकेज, जिसमें, आ, ये जो है मैंने इसको इंपोर्ट कर लिया। मैंने बहुत वीडियो बनाया है how to, uh, use icons in your React application, and specially ये जो React आइकन्स वाला पैकेज है, सिंपल आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे जा सकते हो React आइकन्स या this one, यही है और कोई नहीं है, ठीक है, यही वाला है। आ, होम पेज पे भी आप जा सकते हो, तो आप देखोगे कि लाइक इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है, एंड इसका डॉक्यूमेंटेशन में आप जाओगे तो इतना कुछ आपको दिखाई देता है, ठीक है। कुछ नहीं करना, लेट से आपको अगर इसमें से कुछ पसंद आ, ये देखो ना, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो पूरा इसको कॉपी करना है। I know आपको दिख नहीं रहा, अब दिख रहा होगा, देखो इंपोर्ट करो इस तरीके से, एंड ये डायरेक्टली आप एज एन कंपोनेंट उसको यूज़ करना पड़ता है। मैंने वही किया है, एज अ कंपोनेंट यूज़ किया है यहाँ पे, है ना, एंड, uh, टॉप पे मैंने ऐड कर लिया, एंड मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ। So guys control S save कीजिए, यहाँ पे आइए एंड, uh, डेटा तो दिख नहीं रहा है। एक काम करो, और डेटा देखो, एक रूल ऑलवेज आप ना ये याद ही रख लो, जब भी आप गाइस मैप चला रहे हो एंड कहीं से डेटा अगर आपको मिल रहा है ना, एपीआई का डेटा है जहाँ का भी डेटा, तो ये जो क्वेश्चन मार्क आप ऐड करो, it means कि जब इसकी वैल्यू मुझे मिलेगी तब आप इस पे ये जो मैप मेथड है आप वो चलाइएगा, ठीक है। ओ ओ my god, I am really sorry, return तो किया ही नहीं मैंने, रिटर्न करना पड़ेगा ना। मतलब मैं आपको बताता हूँ क्या हो रहा है। लाइक जब भी आप, आ, return and by the way ये इस तरीके से थोड़ी यहाँ पे रिटर्न लिखना है, यहाँ पे लिखना है रिटर्न। तो मतलब क्या होता है ना, जब भी आप कोई भी फंक्शन कॉल कर रहे हो, बेसिकली जब आप मैप चलाते हो या कोई भी फंक्शन हो, एंड the moment अगर आप कर्ली ब्रेसेस यूज़ कर रहे हो, it means कि अब आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा। अगर आप कर्ली ब्रेसेस यूज़ नहीं करते तो सिंपल अगर फैट एरो फंक्शन होता तो वहाँ पे आपको रिटर्न एंड ऑल लिखने की जरूरत नहीं है। लाइक अगर सिंगल लाइन होता है तो राइट, तब नहीं जरूरत है। बट the moment अगर मल्टीपल लाइन है एंड then curly braces है तो रिटर्न लिखना पड़ेगा। बहुत सभी लोग रिटर्न मिस्टेक कर देते हो ना, ओके ठीक है, मतलब वही था।
आ गया ना। अब ये आने का रीज़न ये है कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड टास्क ऐड टास्क करके रखा हुआ था। ये मैं एक और चिपका देता हूँ ना, क्या हो गया, ग्रेप्स लिख देता हूँ मैं। ये देखो ग्रेप्स भी आ गया मुझे। ये है ना कितना ज़्यादा औसम कि लाइक मतलब मज़ा आ गया, लाइक कितनी ईजिली हमने देखा कि कैसे अब मैं ये परफॉर्म कर सकता हूँ, ठीक है। सो गाइस अब मैं आपको ना कल के वीडियो में ये बताऊंगा कि कैसे अब आप यहाँ पे कोई भी डेटा को ऐड कर सकते हो या कोई भी डेटा को आप डिलीट कर सकते हो एंड कैसे आप कोई भी एक्शन को डिस्पैच कर सकते हो with the help of your React application. तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला, क्योंकि इतना सब कुछ हम प्योर Redux Toolkit की मदद से देख रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। एंड मैंने आपको ऑलरेडी है ना पहले ही यहाँ पे पूरा Redux की मदद से भी बताया, Redux थंक भी दिखाया। अब वही सेम चीज़ मैं आपको Redux Toolkit की मदद से दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चले, आपको लगे कि भाई कौन सा ज़्यादा बेटर है। एंड बाय द वे अब तो Redux टीम ऑलरेडी बोल चुकी है you need to use Redux toolkit no matter what, ठीक है। तो आपको अब बहुत क्लियरली धीरे धीरे अब आपको चीज़ें क्लियर हो रहा है। I know guys, अब धीरे धीरे क्लियर हो रहा है, ठीक है। सो गाइस आप वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, कुछ डाउट हो तो कमेंट कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.